यहाँ पे आपको देखने से पता चल रहा होगा कि ये baingan ki sabji कितनी टेम्पटिंग और कलरफुल दिख रही है। अगर इसके साथ चपाती या फिर पराठे मिल जाए तो इस सब्जी का टेस्ट दुगना हो जाएगा। आप यकीन मानिए कि ये सब्जी बहुत ही टेस्टी होती है, बहुत ही डिलीशियस होती है। आप इसे हफ्ते में कम से कम 2 से 3 बार बनाकर ज़रूर खाएंगे अगर आपने इस प्रकार बनाया तो। कई बार क्या होता है कि baingan ki sabji खाना सब लोग पसंद नहीं करते हैं, लेकिन आप ऐसे बनाएंगे तो आपकी सब्ज़ी सब पसंद करेंगे और सब आपकी तारीफ़ करेंगे, गारंटी है। चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। चैनल पर अगर नए हो तो please like share and subscribe ज़रूर करें। बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। आपको देखने से पता चल रहा होगा कि हमने छोटे बैंगन लिए हैं और कुछ मसाले लिए हैं। लहसुन प्याज और अदरक का पेस्ट है ये। इसमें हमने कुछ मसाले ऐड करने हैं जिसमें मैंने हल्दी, धनिया, नमक और मिर्च ऐड किया है और थोड़ा हींग ऐड करेंगे। नमक आप अपने अकॉर्डिंग ही ऐड करें। इसको हमें अच्छे से मिक्स करना है। इसमें मैंने हाफ स्पून ही मिर्च लिया, हाफ स्पून धनिया लिया है, हाफ स्पून turmeric powder लिया है। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लें। थोड़ा हम नींबू लेंगे। नींबू मैंने इसलिए लिया है, मैंने मेरे पास अमचूर पाउडर नहीं था इसलिए मैंने नींबू लिया है। आपके पास अगर अमचूर पाउडर है तो आप अमचूर पाउडर ही यूज़ करें, नींबू ना डालें। छोटे बैंगन लिए थे उनको धो लिया था और उनको अच्छे से टॉवल से साफ़ कर लिया है। इसमें पानी ना रहे और बीच में से हम कट करेंगे, 2 कट लगाएंगे, इसके 4 पीस हो जाएंगे। ध्यान रखें कि ये जो डंठल है इससे हमारा बैंगन जुड़ा रहे और कट करने से क्या है कि हमें पता चल जाएगा कि इसमें कीड़े तो नहीं हैं, तो वो हमें देखना है कि कीड़े नहीं होने चाहिए। और जो हमारी मसाला बनकर तैयार था लहसुन प्याज का, अब हम इसमें वो डालेंगे। हमें ध्यान रखना है कि ये कभी-कभी क्या होता है कि बैंगन के अंदर अधिकतर कीड़े पाए जाते हैं, वो हमें ओपन करके देख लेना है पहले कि उसके अंदर कीड़े तो नहीं है, तभी हमें ये मसाला इसके अंदर फिल करना है। ठीक है, ये हमारे मसाले फिल हो चुके हैं सारे बैंगन में। अब हम इन्हें साइड में रख देंगे और गैस की फ्लेम ऑन करेंगे, जिस पर हम कढ़ाई रखेंगे। कढ़ाई में हम ऑयल डालेंगे। ऑयल आप कोई भी ले सकते हैं। मैंने मस्टर्ड ऑयल लिया है, इससे भी सब्ज़ी बहुत अच्छी बनती है, बहुत ही टेस्टी बनती है, ऐसा नहीं है। इसको हमें गरम करना है। गरम होने के बाद थोड़ा हमें jeera डालना है और जो बैंगन हमने भर भर कर रखे थे वो डालने हैं। हमें बाकी कोई मसाला नहीं डालना है अभी। हम इसे ऐसे ही डायरेक्ट ऑयल में डालेंगे jeera डालने के बाद, और हम इसको कवर करके रख देंगे। अब हम इसको 5 मिनट बाद देखेंगे। ये देखिए, हम इसको थोड़ा अलट पलट करेंगे सारे बैंगनों को।
आप कम ज़्यादा बैंगन अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। मुझे इतने ही चाहिए थे तो मैंने इतने ही लिए हैं। आपकी सब्ज़ी बहुत ही अच्छी बनेगी, आप भी अगर इस प्रकार बनाएंगे तो बहुत ही टेस्टी लगती है ये खाने में। हम फिर से इसको चेक करेंगे। ये देखिए हमारा 50% बैंगन कुक हो चुका है। तो इसके बाद हमारा जो मसाला बच गया था हमें वो ऐड करना है इसमें। हम पहले मसाला नहीं डालेंगे, इससे क्या है कि हमारे बैंगन टाइम लगाएंगे कुक होने में, इसलिए हमें 50% कुक होने के बाद ही ये मसाला ऐड करना है। और हम इसे अच्छे से चलाएंगे। इसको फिर हमें 5 से 6 मिनट के लिए पकाना है और कवर करके रख देंगे। ये देखिए हमारे बैंगन पक चुके हैं। आपको मैं कट करके दिखा रही हूँ और ये देखिए देखने में कितने अच्छे लग रहे हैं आपको। ये खाने में सच में बहुत ही टेस्टी बने थे, आपको भी बहुत ही पसंद आएंगे। अब हम इन्हें सर्विंग प्लेट में निकालेंगे। गाइस चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके ज़रूर जाइएगा। कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा आपको ये रेसिपी कैसी लगी, आप किस प्रकार बैंगन बनाते हैं। आप इन्हें चावल के साथ खाएंगे तो भी अच्छे लगते हैं ये, और चपाती और पराठों के साथ तो बहुत ही अच्छे लगते हैं और झटपट तैयार हो जाते हैं। इसमें ज़्यादा मसालों की ज़रूरत नहीं पड़ती, बहुत ही कम मसालों के साथ ये सब्जी बनकर तैयार हो जाती है। इसमें हमें ज़्यादा कुछ नहीं चाहिए, लहसुन प्याज चाहिए। अक्सर घरों में लहसुन प्याज तो पाए ही जाते हैं, क्योंकि बिना लहसुन प्याज के तो सब्जी अधूरी है। बस वही डालना है हमें, लहसुन प्याज का पेस्ट डालना है और मसाले ऐड करके वो फिलिंग हमें करनी है। आपकी सब्जी भी बहुत ही टेस्टी बनेगी। आपको देखने से ही पता चल रहा होगा कि ये कितनी टेम्पटिंग और डिलीशियस है, खाने में भी उतनी ही टेस्टी और बहुत ही अच्छी लगी थी। आप भी इंजॉय कीजिएगा पूरी या पराठे या फिर चपाती के साथ। चलिए फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। Bye bye, thanks for watching.